Good evening friends, welcome to share market charts. आज हम जो डीप एनालिसिस करने वाले jsw steel पर एनालिसिस करने वाले हैं। अगर आप इस चैनल पर पहली बार आए हो तो मैं आपको बताऊँ कि इस चैनल पर डेली स्विंग ट्रेडिंग पर इंट्राडे स्टॉक्स पर एनालिसिस की जाती है, वो भी सपोर्ट्स एंड रेजिस्टेंस के लेवल्स पर, ठीक है। और हार्मोनिक पैटर्न का भी एनालिसिस यहाँ पर किया जाता है। तो आज जो हमने एनालिसिस किया है वो इन कल के इंटरडे स्टॉक्स में मैंने का वीडियो भी मैंने पोस्ट कर दिया और कुछ सवाल जवाब के थे उनका भी आज लाइव स्ट्रीम हम लोगों ने किया था। तो चलिए आज हम jsw steel का एक डीप एनालिसिस चालू करते हैं। तो हम, हमने जो एनालिसिस कर रहे हैं अभी डेली टाइम फ्रेम में करके कर रहे हैं, क्योंकि आप देख सकते हो कि ये स्टॉक ने एक बहुत अच्छा रैली हमको दिखाया था। अभी ये स्टॉक क्या कर रहा है, करेक्शन कर रहा है, ठीक है। इसको क्या बोलते हैं, टाइम वाइज करेक्शन, बराबर। क्योंकि ये देखो प्राइस एक ही रेंज में घूम रहा है बहुत दिन से। मैं एक लेवल्स ड्रॉ कर लेता हूँ पहले। ये रहा इसका रेजिस्टेंस जोन, ठीक है, और मैं एक सपोर्ट जोन नीचे के साइड में ड्रॉ करता हूँ। तो मुझे एक सपोर्ट दिख रहा है नीचे के साइड में, ये सपोर्ट जोन दिख रहा है, ठीक है। ये देख सकते हो कि ये साइडवेज में चला गया है, ठीक है। तो इसको क्या बोलते हैं, जो ऊपर की लाइंस रहते हैं उसको बोलते हैं रेजिस्टेंस, और नीचे की मल्टीपल टाइम जब प्राइस आके फिर से ऊपर जाता है उसके बोलते हैं सपोर्ट। तो मैं चार्ट्स थोड़ा बड़ा करता हूँ, ये देख सकते हैं आप, इसमें मैंने एक लेवल्स ड्रॉ करे हुए हैं। ये देखो इसका हो गया जोन, एक नीचे में, ये नीचे के साइड में और एक लाइन ड्रॉ करता हूँ ताकि हम लोग को जो व्यू है वो क्लियर देखने मिले, ठीक है। तो ये देख सकते हो, ये इसको बोलते हैं साइडवेज पैटर्न, बराबर। और इस support resistance के दो लेवल, एक support resistance क्या होता है, एक single, single level, single price नहीं रहता है, मतलब हम लोग 765 को एक प्रॉपर रेजिस्टेंस नहीं बोले, एक लेवल रहेगा, मतलब 765 से लेके 773 ये लेवल, इन, इनके बीच में से कहीं से भी प्राइस रिवर्स आ सकता है। या फिर हम लोग सपोर्ट्स बनाते हैं तो 656 से लेके सिक्स डबल सिक्स फोर का, तो इसके रेंज में से कभी भी ऊपर बाउंस कर सकता है, ठीक है। तो अभी हम लोग देख रहे हैं ना, तो अभी हम लोग क्या करते हैं इसमें और थोड़ा डीप एनालिसिस करते हैं, थोड़े चार्ट की साइज कम करते हैं, ठीक है। अभी इसमें हम लोग क्या करते हैं, एक ट्रेंड लाइन्स ड्रॉ करते हैं। ये रही ट्रेंड लाइन और मैं इसको करता हूँ लाइन चार्ट, ठीक है। ये देखो इसमें क्या क्या हो सकता है वो अभी हम लोग देख रहे हैं। रहा एक ट्रेंड लाइन, ठीक है, और एक दूसरे एक ट्रेंड लाइन में अभी ड्रॉ कर रहा हूँ। ये रहा मेरा सेकंड ट्रेंड लाइन, ठीक है। ये मेरे दो ट्रेंड लाइन्स हो गए, बराबर। और मुझे एक सपोर्ट भी दिख रहा है, एक सपोर्ट्स लाइन भी मैं ड्रॉ करता हूँ। ये रहा मेरा एक सपोर्ट लाइन, ठीक है। अभी मैं इसको करता हूँ कैंडल स्टिक, अभी इसमें क्या क्या पॉसिबिलिटी हो सकती है मैं अभी आपको बताता हूँ, ठीक है। एक मिनट दे दो मुझे सिर्फ। को बोलते हैं चैनल पैटर्न, ठीक है। ये देखो अभी स्टॉक क्या कर रहा है, देखो सपोर्ट के पास आ रहा है, ठीक है। और ये चैनल में था और चैनल ब्रेकआउट दिया तो ऊपर के साइड में एक रेजिस्टेंस है, इसको बोलते हैं डबल टॉप लगा है, ठीक है, ट्रिपल टॉप भी बोल सकते हैं इसको। ये देखो ऊपर गया नीचे आया, ठीक है। अभी इसमें जो इंपॉर्टेंट लेवल मुझे JSW steel में दिख रहा है वो लेवल है 656 से लेके 664 का, बराबर। एक मिनट में उसका नाम लिख देता हूँ स्टॉक का, JSW steel 4, ओके, ठीक है। अभी इसमें क्या हो सकता है, ये तो एक तो रिट्रेस इधर सपोर्ट लेके फिर से ऊपर जा सकता है, ठीक है। और दूसरा क्या हो सकता है, अगर ये trend line as a support का काम कर रही है, ठीक है, अभी क्योंकि प्राइस इसके ऊपर है, अगर ये सपोर्ट ब्रेक होता है तो ये चैनल में फिर से आ जाएगा और इसका जो सपोर्ट जोन बन जाएगा वो रहेगा 595 से लेके 604 का, ठीक है। तो इसकी पॉसिबिलिटी ये भी कि नीचे भी आ सकता है, बराबर। तो इधर से बाउंस बैक लेके फिर से ऊपर जाएगा। तो अभी अगर इधर से ऊपर भी जाता है तो ऊपर के लिए इसके जो इंट्राडे के लेवल्स मैंने निकाले हुए हैं, इंट्राडे के लिए क्या वर्क्स करेंगे कल के लिए, 689 एक रेजिस्टेंस रहेगा, 711 एक रेजिस्टेंस है और 722 का एक रेजिस्टेंस इसमें बना हुआ है। और एक जो इंपॉर्टेंट लेवल है डेली टाइम पर मैं एक ड्रॉ करता हूँ, एक इंपॉर्टेंट लेवल मुझे दिख रहा है, वो लेवल है आ, ये जो इसका निगेटिव ओपनिंग दिया हुआ है, ठीक है। निगेटिव ओपनिंग कहाँ से दिया हुआ है, एक ट्रेन लाइन में ड्रॉ करता हूँ, ये रहा, ये लेवल आपको दिख रहा है, ये लेवल है ऑलमोस्ट 700 का, आप देख सकते हो जो 700 का लेवल जो jsw steel में बना है ना वो पूरा रेजिस्टेंस जोन बना हुआ है, ठीक है। इधर से प्राइस ऊपर ही नहीं जा रहा है, ठीक है। इधर देखो प्राइस ऊपर, ये देखो डायरेक्ट नीचे क्लोजिंग दिया हुआ है, ठीक है। तो अगर ये 700 के ऊपर अगर सस्टेन हो पाता है ना तभी हम इसमें बाइंग का जो ट्रेडिंग है वो कर सकते हैं। फॉर द टारगेट 765 से लेके 770 तक का टारगेट हमको इसमें देखने को मिलेगा। अगर ये नीचे जाते हैं तो आपको मैंने लेवल्स बताए हुए, ठीक है। तो ये थी हमारी JSW steel की एनालिसिस। अगर आपको इसका चार्ट चाहिए तो मैं टेलीग्राम में जो डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक देता हूँ उधर मैं मैंने ये चार्ट पोस्ट कर दिया है, आप ये लेवल्स नोट कर सकते हो फॉर द स्विंग ट्रेडिंग के लिए। ये स्टॉक नीचे गिर रहा है, डरने की कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि अगर सपोर्ट भी ब्रेक करते हैं तो नेक्स्ट सपोर्ट भी हमको मालूम है, बीच में किधर भी एवरेज नहीं करना है, ठीक है। अगर इधर से रिवर्स मिलता है तो ही कुछ मिलेगा, बट रेजिस्टेंस जोन है 700 का, ठीक है। 700 का लेवल बहुत इंपॉर्टेंट लेवल है JSW steel में। तो ये थी हमारी JSW की एनालिसिस। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक करें, Share Market Charts को सब्सक्राइब भी करिए और आपकी कुछ क्वेरी रहेगी तो आप वीडियो के नीचे कमेंट करिए, मैं उसके ऊपर भी वीडियो बना दूंगा। Thank you.